हाय फोक्स आज मैं आपको लेके जा रही हूँ गुजराती थाली की तरफ। यस ये है अनलिमिटेड थाली जो कि मिलती है होटल ग्रैंड में, जिसका नाम है कदम्बा। यस ये सिचुएटेड है गोवा और बेलगाम हाईवे की तरफ, जो कि Porovorim में है। ये हाईवे आपको मिलेगा पंजिम की तरफ जाते हुए Porovorim की साइड पे, लेफ्ट हैंड साइड पे आप देखोगे एक बहुत ही ब्यूटीफुल सा होटल है जिसका नाम है होटल ग्रैंड और ये प्योर वेज रेस्टोरेंट है कदम्बा, जो कि बहुत ज़्यादा फेमस है। चलिए हम एक्सप्लोर करते हैं गुजराती थाली, अनलिमिटेड थाली, जो कि हो सकती है बहुत ज़्यादा टेस्टी। चलिए एक्सप्लोर करते हैं। जैसे आप अंदर आओगे वहाँ पर आप बाहर देखोगे बहुत अच्छी you know plantations हुई हुई है, डिफरेंट डिफरेंट आप यहाँ पर गमले देखेंगे, बहुत ज़्यादा खूबसूरत खूबसूरत, और आपकी एंट्री बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल होने वाली है, बहुत ज़्यादा ग्रीन ग्रीन होने वाली है, क्योंकि जैसे आप ये बोर्ड देखोगे आप एंट्री करोगे इसके अंदर इस तरीके से, और फिर आप चलते जाओगे चलते जाओगे तो आप पास हो जाओगे इतने ग्रीन प्लांटेशंस की तरफ, जहाँ पर आपको ये ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल ये ब्लैक कलर के गमले दिखाई देंगे जहाँ बहुत सारे प्लांट्स लगाए हुए हैं। और वहाँ से जैसे आप आगे जाओगे इस तरीके का यहाँ पर एक कदम्बा का आप टैगलाइन देखोगे ऊपर, और उसी दीवार से आपको चलते हुए ऊपर की तरफ जाना है। और आप यहाँ पर थोड़े बड़े से पोस्टर्स देखोगे जहाँ पर इन्होंने अपना you know dishes के बारे में लिखा हुआ है। आप देखोगे थोड़ा सा आपको you know right की तरफ आना होगा, तब आप देख सकते हो यहाँ पर लिखा है South Indian, North Indian, Chinese thalis, और वहीं से एंट्री होती है आपके you know restaurant की। अभी क्रिसमस सीज़न चल रहा है तो सब जगह क्रिसमस डेकोरेशंस लगा हो सके। यहाँ पर आप एंट्री करते ही होटल की तरफ जाने के लिए है सामने लिफ्ट, और राइट साइड में है रिसेप्शन, जो कि आपको गाइड करेंगे आपको रेस्टोरेंट की तरफ और आपके होटल की तरफ अगर आप यहाँ पर रह रहे थे। यहाँ पर रूम्स भी बहुत अच्छे हैं, आप यहाँ रह सकते हैं। और जैसे ही आप रेस्टोरेंट में एंट्री करोगे, बाहर वेटिंग के लिए इन्होंने सोफ़ा लगा रखे हैं जिसमें आप बैठ सकते हो, अगर यहाँ पर काफ़ी आपको वेट करना पड़ेगा तो। लेकिन जब हम गए थे तो यहाँ पर ऑलरेडी you know seats खाली थी, तो हमें जल्दी जल्दी मिल गया था और हम लोग you know खाना ऑलरेडी ऑन टेबल जल्दी आ गया था। इनका इंटीरियर इस तरीके का है, पूरा वुडन फ्लोरिंग है, सॉरी वुडन इंटीरियर है। आप देख सकते हो कि बीच बीच में इन्होंने डेकोरेशन प्लांटिंग की हुई है, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत। ऊपर लाइट्स अच्छी दी हुई है। जैसे आप एंट्री करोगे, ये इनका मेन्यू कार्ड है जो थाली के लिए, सिर्फ स्पेशली थाली के लिए है। और इस तरीके से आप देखोगे इनका इंटीरियर, यहाँ पर आपकी सारी कटलरीज रखी जाती है और इस तरीके से आपको खाली थाली पहले सर्व की जाती है। उसके बाद आपको फर्स्ट चीज़ जो है छाछ दिया हो जाता है। छाछ जो है बटर मिल्क है, जो यहाँ पर बहुत ही टेस्टी था जब मैंने खाया। फिर आपको यहाँ पर कचुम्बर दिया जाता है कि जो कि छोटे छोटे कट पीसेस सैलेड के हैं। ग्रीन चटनी दी जाती है, फिर रेड चटनी दी जाती है और फिर आपको खट्टी मीठी टैमरिन चटनी दी जाती है यहाँ पर। इस तरीके से आप देख सकते हो आपके सामने ही सर्व किया जाता है। सारी कटोरी आपकी भरी जाती है। यहाँ पर बट जो है पनीर मसाला दिया गया, फिर दाल दी गई, फिर शेंगे की सब्ज़ी दी गई, फिर जो है तीन चार टाइप की यहाँ पर आपको सब्ज़ियाँ दी गई, फिर पापड़ दिया गया और इस तरीके से हमने ये खाना, ये जो खाना होता है वो अनलिमिटेड होता है। I think three fifty की ये थाली थी जिसमें अनलिमिटेड था रोटियाँ, देखिए कितनी अच्छी है और थेपला दिया जाता है जो कि बेसन का बना हुआ होता है। इस तरीके से आपकी पूरी थाली जो है ये भर जाती है और फिर आप टेस्ट कर सकते हो, खा सकते हो। स्वीट में इन्होंने बूंदी के you know Bundi का जो है बर्फ़ी दिया था और थोड़ा सा स्वीट दही दी थी इन्होंने। तो चलिए हम खाते हैं, इसको टेस्ट करते हैं और पता करते हैं इसका टेस्ट कैसे है। ये देखिए। सबसे पहले छाछ देखते हैं, इस तरह की छाछ आपको दी जाती है। छाछ नॉर्मली जैसे होती है वैसी ही है, अच्छी है, टेस्टी है, ज़्यादा नमक नहीं है और ज़्यादा ठंडा भी नहीं है, ज़्यादा ठीक ठाक है। ये चटनीज आप देख रहे हो, ये कुचुम्बर के साथ जो दिया हुआ है, यहाँ पर आते ही आपको एंट्री करते ही छाछ के बाद आपको भेल दिया जाता है। You know तो आप इन सूखी भेल होती है ये, और आप ये तीनों चारों चटनी इस भेल के साथ मिक्स करके आप खा सकते हो। ये वही भेल स्टाइल होते हैं जो आपको पानी पूरी के साथ दी जाती है, उसी टाइप की भेल होती है ये। तो इसमें तो आपका आधा टमी तो भर ही जाएगा you know तो आप ज़्यादा खा नहीं पाओगे। तो आप ट्राई कीजिए कि ये भेल थोड़ा सा सिर्फ टेस्ट के लिए खाए, ना ही कि पेट भरने के लिए खाए। टेस्टी है यहाँ पर ये भेल, तो आप इसे ज़रूर एक दो स्पून खा सकते हैं। उसके बाद ये जो है ये शेंगे की you know सब्जी मिली थी, क्योंकि ये प्योर वेज रेस्टोरेंट है तो हमें पूरा वेज ही मिलेगा। फिर यहाँ पर चने चने की सब्जी थी जो कि टेस्टी थी, और दाल थी। और फिर आप देख सकते हो यहाँ पर जो टेस्ट के हिसाब से फूड अच्छा है बट ठीक है। और because मैं मैंने गुजराती थाली पहले भी खाई हुई है तो thank God इसमें ज़्यादा स्वीट स्वीट नहीं था, ये नॉर्मल पीपल भी खा सकते हैं, इसलिए इन्होंने ये पनीर है और नॉर्मल पीपल भी खा सकते हैं जिनको ज़्यादा स्वीट पसंद नहीं है। ये है स्वीट यहाँ का जो कि बूंदी की बर्फ़ी है जो कि मुझे बहुत अच्छी लगी। और समथिंग बूंदी के लड्डू होते हैं बट ये बूंदी की बर्फ़ी थी तो समथिंग डिफरेंट था, अच्छा था। और ये थोड़ी सी मीठी दही टाइप थी इन्होंने जो दी रखी थी, मुझे समझ में नहीं आया ये किस टाइप की दही है, बट एनीवेज तो हम आगे बढ़ते। रोटी, थेपला, पापड़ आपको यहाँ पर ये सब मिलेगा, अनलिमिटेड है, एक बंदा एक ही थाली ले सकता है, ये शेयर नहीं की जा सकती। तो जो भी बंदे यहाँ पर आएंगे या फिर आप अलाकार्ट मंगा सकते हो या फिर थाली मंगा सकते हो, और अनलिमिटेड थाली है तो जितना आप खाते रहोगे वो आपको सर्व करते रहेंगे करते रहेंगे। मैंने जो है पहले भी गुजराती थाली खाई है तो उसमें काफ़ी अदर प्रोडक्ट्स भी मिलते हैं, जैसे कि आपको छोटी छोटी कचौरियाँ मिलेंगी, स्वीट भी काफ़ी तरीके के होते हैं और बहुत ज़्यादा वैरायटीज़ थी, ढोकला था और बहुत सारे नमकीन की चीज़ें थी। पर इस थाली में ऐसा कुछ नहीं था। जब मैंने उनसे पूछा कि क्यों नहीं, राइस में आपको खिचड़ी, दाल खिचड़ी और प्लेन राइस दोनों मिल जाएंगे, तो मैंने इनसे पूछा तो इन्होंने कहा कि पहले कोविड से पहले हम लोग सर्व करते थे इस तरीके का। यहाँ पर आपको कबाब मिल जाएगा, जो वेज कबाब है और इतनी ब्यूटीफुल सी ये थाली दिखती है इस तरीके से। बट कहते हैं कि कोविड के बाद हमने थोड़ा सा वैरायटीज़ कम कर दिए, माइट भी आगे फ्यूचर में हम वैरायटी शुरू रखेंगे। तो I hope आपको ये गुजराती थाली कहकर you know खाकर और कहकर भी बहुत मज़ा आ जाएगा। आप अगर एक बार ट्राई करना चाहते हो और आप गुजराती हो तो आप यहाँ गोवा में भी गुजराती थाली कदम्बा में इंजॉय।